Hello viewers, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो सेशन में हम बात करेंगे कुछ basic skills के बारे में जो कि बहुत ज़्यादा important है इंडस्ट्री में। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप न्यू हैं मेरे Channel पे तो इस तरह की और important वीडियोस को देखने के लिए मेरे Channel के साथ जुड़े रहें और मेरे Channel को Subscribe करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली important वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सो टाइम वेस्ट किए बगैर स्टार्ट करते हैं। कौन सी ऐसी basic skills हैं जिनको आ, हासिल करना बहुत ज़्यादा important है, जिनको इम्प्लीमेंट करना बहुत ज़्यादा important है, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। क्योंकि SMB Institute पे मैंने अपने Channel पे बहुत ज़्यादा professional skills, job hunting skills के बारे में बात की है, लेकिन जिन basic skills के बारे में मैं आज बात करूँगा शायद इनके बारे में मैंने कभी पहले बात की हो, लेकिन इतना ज़्यादा इन पे मैंने फोकस नहीं करवाया, क्योंकि basically there is a lots of people, हर किस्म के लोग पाए जाते हैं, हर पर्सन की मेंटेलिटी डिफरेंट है। इवन दो अगर हम देखें रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमारी फैमिलीज़ में ऐसा होता है कि अगर तीन बहन भाई हैं या चार बहन भाई हैं तो हर किसी की मेंटेलिटी सेम नहीं होती। अगर एक बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, अगर चार बच्चे हैं उनमें से तीन बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, एक ऐसा होगा जो कि ज़्यादा इंटेलिजेंट नहीं होगा। ऐसा पाया जाता है क्योंकि हर इंसान की मेंटेलिटी, हर जो पर्सन है उसका एक अपना माइंडसेट है, ठीक है। माइंडसेट के साथ साथ हमारे माइंड की पावर भी डिफरेंट होती है। तो अगर हम इन चीज़ों पे ही ज़्यादा बात किए जाए, प्रोफेशनल स्किल जो कि ज़्यादा डिफ़िकल्ट हैं और हम बेसिक पे फोकस ना करें तो वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो रहा है। मैंने ये फ़ील किया है इंडस्ट्री में रहते हुए कि हमें basic skills पे भी वर्किंग करने की ज़रूरत है। वो कौन सी ऐसी basic skills हैं उनको इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर हम basic skills जो कि तीन हैं इनको आपने नोट कर लेना है, इनको आपने नोट डाउन कर लेना है। And I challenge you viewers, I challenge you in basic skills को आप जो है वो सीख लें। एंड आई गारंटी कि आप इस चीज़ का आपको 150% आपको डे बाय डे इस चीज़ का बेनिफिट मिलेगा और आप देखेंगे कि आप में क्या इम्प्रूवमेंट या जो डेवलपमेंट का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहली स्किल है आपकी जो कम्युनिकेशन है, ये बहुत ज़्यादा मैटर करती है इंडस्ट्री में। आपकी कम्युनिकेशन स्किल जो है, ये एक की ऑफ सक्सेस है कम्युनिकेशन स्किल। मैं इसकी एग्जांपल इस तरह से देता हूँ, जिस बंदे के अंदर कम्युनिकेशन स्किल्स है, ही इज़ प्रेजेंटेटर, वो प्रेजेंट कर सकता है, बात को एक्सप्लेन कर सकता है। फॉर एग्जांपल अगर आपके अंदर कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं है, आप अपने मैसेज को कन्वे नहीं कर सकते, आप जितने मर्जी इंटेलिजेंट हैं, यू आर फेल पर्सन। क्यों? क्योंकि जब आपके अंदर कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं है, आप अपना मैसेज नहीं कन्वे कर सकते, अच्छे तरीके से डिलीवर नहीं कर सकते, तो यहाँ पे एक बहुत ज़्यादा एक प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। आपकी सक्सेस में वो एक हर्डल हर्डल जो है वो क्रिएट हो जाती है। क्यों? उसकी रीज़न ये है कि जब आपका एक कम्पिटिटिव पर्सन है, वो अपनी बात को कन्वे अच्छे तरीके से कर रहा है और आप नहीं कर पा रहे, तो वो आपके लिए एक बहुत जो है वो इशू बन जाता है इस चीज़ का। तो इसलिए जो है वो आपको अपने अंदर कम्युनिकेशन स्किल्स को डेवलप करने की ज़रूरत है। आप ज़्यादा से ज़्यादा बोलें, कोशिश करें चीज़ों पे प्रेजेंटेशंस तैयार करें और अपने अंदर जो है ये बेसिक स्किल का जो फर्स्ट की पॉइंट है इसको आपने डेवलप करना है। तो वो जितना ज़्यादा आप बोलेंगे, प्रेजेंटेशंस देंगे, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स इम्प्रूव होती जाएगी। कोशिश करें जितना ज़्यादा बोलेंगे, क्वेश्चनिंग करेंगे, आप सीखेंगे, आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। आप अब देखें, अगर आप किसी के किसी अपने बॉस तक अपनी मैसेज को कन्वे करना चाहते हैं और आप कंफ्यूज हैं, आप ये शो कर रहे हैं, तो बिल्कुल भी आपका कभी भी अच्छा इंप्रेशन नहीं जाएगा। तो आपने इस basic skills for job hunting, इसकी basic skills का जो ये फर्स्ट पॉइंट है, इस पर आपने वर्किंग करनी है कम्युनिकेशन पे। कम्युनिकेशन बहुत आपको प्लस पॉइंट देगी। And the second one process is, मैंने आज जो है वो प्रॉपरली जो है वो ये देख सकते हैं आप, मैंने इस चीज़ को इसमें नोट डाउन किया है चीज़ों को, ताकि हम in short to the point बात करें, टाइम को वेस्ट ना करें। उसके अलावा हमारे पास जो सेकंड पॉइंट है वो है बिहेवियर। इंडस्ट्री में आपका बिहेवियर बहुत मैटर करता है। आपका जो सॉलिड बिहेवियर है ये आपको यहाँ से यहाँ तक ले जा सकता है। आपका जो सॉलिड बिहेवियर है ये बहुत मैटर करता है। आपका बिहेवियर में अब आपके जो है वो नॉट ओनली कि आप किस तरह का डील कर रहे हैं, बिहेवियर में आपके सिटिंग, स्टैंडिंग, बॉडी जो है वो आपके पॉस्चर आ जाते हैं, ठीक है, तो आपके फेस एक्सप्रेशंस आ जाते हैं, ये सारी चीज़ें बिहेवियर में आते हैं। बिहेवियर बहुत ज़्यादा मैटर करता है इंडस्ट्री में। Third one skill, basic skill में आती है, लेकिन इसके बारे में कोई नहीं बताता। ये इतनी इंपॉर्टेंट स्किल है, अगर आप सिर्फ ये स्किल एक लेके आप इंडस्ट्री में इंटर हो जाएं तो आप 150% आपके चांसेस है कामयाब बनने के। This is my personal experience. You need to build managerial skill in yourself. आप इस स्किल को अपने साथ ले जाएं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, अगर आपके अंदर मैनेजेरियल स्किल है, you are the successful person. उसके बरअक्स अगर आपके पास मैनेजेरियल स्किल नहीं है, बिजनेस डेवलपमेंट स्किल नहीं है, आप जितनी मर्जी अच्छी यूनिवर्सिटी की डिग्री ले लें, अगर ये एक स्किल आपके पास नहीं है तो आप जितने मर्जी हाई कैलिबर के पर्सन हैं, it's difficult for you to survive in this competition nowadays. इस कंपटीशन में सर्वाइव करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। इस basic skills को अपने साथ लेके जाएं। कौन सी स्किल है? मैनेजेरियल स्किल। ये तीन चीज़ें मैंने आपके साथ डिस्कस की हैं, managerial skills, behaviours, these are the very important basic skills. इनको आपने सीखना है, इनको आपने अपने अंदर डेवलप करना है and hopefully you are the successful person in future and I am with you to develop these skills. आपने इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपनी जो है वो सजेशन देनी है, आपने इस चीज़ का जो है वो मुझे ज़रूर फीडबैक देना है। SMB Institute पे न्यू है तो इसे Subscribe करें, इसकी playlist को विज़िट करें, वहाँ पे ढेरों वीडियोस आपके लिए अवेलेबल हैं, उनको सीखें, उनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि हमारा मकसद SMB Institute एक ऐसा ग्रुप है जो कि मोर देन फोर्टी कंट्रीज़ में देखा जा रहा है और I am very thankful to all of you for your support. इसी तरह मुझे सपोर्ट करते रहें और मेरे Channel के साथ जुड़े रहें। Thank you so much, thanks for watching SMB Institute.